जय गुरुदेव। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे महा इंद्रजाल सीखें यूट्यूब चैनल पर। भक्तों, जिन लोगों ने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं, वे लोग कृपया चैनल पर जाकर सभी वीडियो देख लें, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आप आसानी से सिद्धि प्राप्त कर सकें। मैं आपको इंद्रजाल विद्या सिखाने का वादा करता हूँ।
जय गुरुदेव। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप लोग कैसे हैं? हम दुआ करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे आप खुशहाल होंगे और आपकी पूरी फैमिली खुशहाल होगी, यही दुआ मैं दिल से देता हूँ। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आपको इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मारण प्रयोग के बारे में। यह मारण प्रयोग की भक्तों हम आपको संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं। इसको आप यदि विधि विधान से करते हैं वह निश्चित ही आपका शत्रु नष्ट हो जाता है। यह आजमाया हुआ प्रयोग है भक्तों। यदि आपकी किसी से लड़ाई हो गई है, यदि आपका किसी से झगड़ा हो गया है, यदि आपका कोई दुश्मन है, कभी-कभी भक्तों ऐसा हो जाता है कि आपका शत्रु आपके लिए जान घातक सिद्ध हो जाता है। आपका शत्रु हमेशा आपकी जान को खतरा बना रहता है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप इस प्रयोग को करते हैं तो भक्तों बहुत ही जल्दी आपका शत्रु नष्ट हो जाता है। तो भक्तों, इस प्रयोग को कैसे करना है और किस दिन करना है, इसका रिजल्ट कितनी देर में देखने को मिलता है, तो आइए हम आपको बता देते हैं। लेकिन भक्तों, इससे पहले आप यदि हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दें, तो जिससे भक्तों आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यहाँ आपको मिलता है इंद्रजाल का संपूर्ण ज्ञान, जो कि आपके लिए अति आवश्यक है। यह प्रयोग आपको केवल शनिवार के दिन करना है। शनिवार के दिन सूर्यास्त हो जाए। आपको ये प्रयोग करने के लिए आपको किन-किन सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी वो आप पहले सुन लीजिएगा। आपको सबसे पहले थोड़ी सी आम की लकड़ी ज़रूरत पड़ेगी, हवन सामग्री ज़रूरत पड़ेगी, एक बर्तन ज़रूरत पड़ेगा, आपको एक आटे की दीपक ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ी सी भक्तों आपको काली सरसों ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ा सा भक्तों आपको सरसों का तेल ज़रूरत पड़ेगा, एक माचिस ज़रूरत पड़ेगी, एक ऊनी आसन ले लेना है। इतनी सामग्री आपको एकत्रित कर लेना है। और एकत्रित करके भक्तों जब थोड़ी सी रात हो जाए, करीब आठ बजे के करीब, उसी टाइम पर भक्तों इस सब सामग्री लेकर के आपको एकांत स्थान में जाना है। आपको वहीं पर बैठ करके भक्तों सबसे पहले आपको आसन लगा लेना है और आगे आपको आम की लकड़ी को रख लेना है तोड़ करके, और आपको जो आपके पास बर्तन है उसमें आपको हवन सामग्री को पलट देना है। तो उसी हवन सामग्री में आपको काली सरसों को डाल देना है उसके बाद में उसे आपस में मिक्स कर देना है। उसे मिक्स करके आप अलग रख लीजिएगा। उसके बाद आपको आटे की जो दीपक आपके पास रखी हुई है, उसमें आपको थोड़ा सा सरसों का तेल डाल करके आपको दीपक जला देना है। फिर उसके बाद में भक्तों आपको धूप बत्ती जला देना है। धूप बत्ती जल जाने के बाद में आपको हवन कुंड में आग लगा देना है। उसके बाद में भक्तों जब हवन कुंड में आग लग जाए तो आपको जो हवन सामग्री आपके पास रखी हुई है उसको आपको इस तरीके से हाथ में ले लेना है। यह मंत्र मैं आपको स्क्रीन पर दे रहा हूँ, इसको आप देख लीजिएगा। मंत्र में आपको बीच में अपने शत्रु का नाम बोलना है, उसके बाद में आपको आहुति डालना है। इस तरीके से भक्तों आपको 108 बार आहुति देना है और 108 बार भक्तों आहुति देने के बाद उसके बाद में भक्तों आप अपने घर लौट आइएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, उसके बाद आप देखिएगा करीब दो घंटे के बाद में आपके शत्रु के पूरे अंग से दर्द उत्पन्न होगा। फिर भक्तों उसको अगर कोई भी दवा दी जाती है तो वो दवा उसको फ़ायदा नहीं करती है और अंततः उसके बाद में भक्तों उसकी मृत्यु हो जाती है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यह आजमाया हुआ प्रयोग है भक्तों, इसको आप ऐसे किसी के ऊपर ट्राई न करें भक्तों, उसे हानि हो सकती है। यदि आपका कोई भी शत्रु आपकी अगर जान के लिए खतरा बना हुआ हो, आपको यह प्रयोग तभी करना है, अन्यथा आपको यह प्रयोग ट्राई नहीं करना है। यह प्रयोग के द्वारा अपने शत्रु को नष्ट कर सकते हैं। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं भक्तों हम आपसे अगले वीडियो में एक और जानकारी लेकर, और तब तक के लिए आप सभी को प्यार भरा जय गुरुदेव।